दोस्तों, बिग बॉस सीजन 18 से कट चुका है टीवी के तीन बड़े आक्टर्स का नाम, कौन से हैं वो तीन बड़े आक्टर्स जिनका कट चुका है पत्ता बिग बॉस सीजन 18 से और वो भी इसलिए है, क्योंकि यहाँ पर इन लोगों की जो डिमांड थी मेकर से वो बहुत जादा थी चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर नहीं किया है भी तक आपने चानल को सब्स्ट्राइब जरूर करें और वेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें दोस्तों, बिग बॉस सीजन 18 के लिए धीरज धूपर का नाम सा रहा है बिग बॉस के घर में और उसकी वज़े धीरज की जादा मांग, धीरज काफी जादा पैसे मांग रहा था मेकर से और ऐसे में उसको शो से हटा दिया गया, तो वहीं जो दूसरा नाम सामने आ रहा है, वो भी अपने आप में काफी जादा चौकाने वाला नाम है, व धामी का शेहजादा धामी की भी डिमांज बहुत जादा है और खबरों के माने तो शेहजादा का भी पत्ता शो से कर चुका है शेहजादा ने मेकर्स के सामने बहुत सारी शर्ते रख दी थी और मेकर्स उन शर्तों को लेने के लिए तयार नहीं थे यही वज़े है कि शेहज आप सभी को पता होगा कि रित्विक का नाम भी शुरू से शो के लिए सामने आ रहा था लेकिन खबरों की माने तो रित्विक को मेकर्ज नहीं ला रही हैं और उसकी वज़ेवनी है निया शर्मा जी हां मेकर्ज नहीं चाहते हैं कि बाहर से कोई भी दोस्त शो के अंदर होते ही कहीं न कहीं अपना ग्रुप बना ही लेते और सभी घरवालों पर भाड़ी पढ़ने लगते और ऐसे में यहां पर इसी लिए मेकर्ज ने रित्विक को शो से खटा दिया वेल दोस्तो इन तीनों में से किसको करेंगे आप मिस आप अपनी राय हमें जरूर कमेंट्स में लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप बिलकुल भी ना भूलें